दोस्तों, साल 2002 में Sanjay Pandey की पहली फिल्म आई कहिया डोली लेके अईबा। दोस्तों, इस मूवी में इन्होंने एक विलेन का रोल किया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों, फिर साल 2003 में फिल्म आई घर दुवार। दोस्तों, इस मूवी में Sanjay Pandey ने विलेन का रोल किया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों, फिर साल 2004 में फिल्म आई नदिया के तीर। दोस्तों, इस मूवी के लीड रोल में रवि किशन और विलेन के रोल में Sanjay Pandey ने काम किया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों, फिर साल 2005 में फिल्म आई हम है बाल ब्रह्मचारी। दोस्तों, इस मूवी के लीड रोल में विनय आनंद और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों, ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों, फिर साल 2006 में फिल्म आई गब्बर सिंह। दोस्तों, इस मूवी के लीड रोल में जितेंद्र, रवि किशन और Sanjay Pandey ने स्पेशल अपीयरेंस दिया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों, फिर साल 2007 में फिल्म आई बवाल करे छेदिया। दोस्तों, इस मूवी के लीड रोल में बलकार सिंह बाली, स्वीटी छाबड़ा और विलेन के रोल में संजय नजर आए थे। दोस्तों, ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों, फिर साल 2009 में फिल्म आई दीवाना। दोस्तों, इस मूवी के लीड रोल में निरहुआ, विराज भट्ट और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों, ये मूवी भी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों, फिर साल 2009 में फिल्म आई सैया के साथ मड़ैया में। दोस्तों, इस मूवी के लीड रोल में पवन सिंह, मोनालिसा और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई। दोस्तों, फिर साल 2010 में फिल्म आई सात सहेलियां। दोस्तों, इस मूवी के लीड रोल में निरहुआ और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों, फिर साल 2010 में फिल्म आई बताशा चाचा। दोस्तों, इस मूवी के लीड रोल में मनोज टाइगर, अरविंद अकेला कल्लू और विलेन के रोल में Sanjay Pandey और अवधेश मिश्रा नजर आए थे। दोस्तों, ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों, फिर साल 2010 में फिल्म आई देवरा बड़ा सतावेला। दोस्तों, इस मूवी के लीड रोल में रवि किशन, पवन सिंह, चिंटू पांडे और विलेन के रोल में अवधेश मिश्रा और Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों, ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों, फिर साल 2010 में फिल्म आई मृत्युंजय। दोस्तों, इस मूवी के लीड रोल में निरहुआ और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों, ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों, फिर साल 2010 में फिल्म आई लहरिया लूटा ये राजाजी। दोस्तों, इस मूवी के लीड रोल में रवि किशन, चिंटू पांडे और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों, ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों, फिर साल 2011 में फिल्म आई मैं नागिन तू नगीना। दोस्तों, इस मूवी के लीड रोल में मनोज आर पांडे, चिंटू पांडे और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों, ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई। दोस्तों, फिर साल 2011 में फिल्म आई दुश्मनी। दोस्तों, इस मूवी के लीड रोल में निरहुआ, विराज भट्ट और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों, ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई।
दोस्तों फिर साल 2011 में फिल्म आई होत बा जवानी जियान ये राजाजी। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में विराज भट्ट और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2012 में फिल्म आई कैसन पियवा के चरित्र बा। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में रवि किशन और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2012 में फिल्म आई दिल जले। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में विराज भट्ट निरहुआ और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2012 में फिल्म आई दिल त पागल होला। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में विराज भट्ट और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2013 में फिल्म आई जीना तेरी गली में। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में चिंटू पांडे और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2013 में फिल्म आई सपूत। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में खेसारी लाल यादव और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों ये मूवी फ्लॉप हो गई। दोस्तों फिर साल 2011 में फिल्म आई रानी के राजा से प्यार हो गए। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में प्रवेश लाल यादव, शुभी शर्मा और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2013 में फिल्म आई रखवाला। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में निरहुआ और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2013 में फिल्म आई एक बिहारी सौ पर भारी। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में निरहुआ और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2013 में फिल्म आई रिक्शावाला I love you. दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में निरहुआ और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2013 में फिल्म आई तड़ीपार। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में विराज भट्ट और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2013 में फिल्म आई कोठा। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में रिंकू घोष और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2013 में फिल्म आई छोरा गंगा किनारे वाला। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में चिंटू पांडे और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2013 में फिल्म आई रानी चली ससुराल। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में रानी चटर्जी और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई।
दोस्तों फिर साल 2013 में फिल्म आई प्रेम दीवानी। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में राकेश मिश्रा, रानी चटर्जी और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2013 में फिल्म आई रंग द प्यार के रंग में। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में विराज भट्ट, पवन सिंह और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2013 में फिल्म आई कच्चे धागे। दोस्तों इस मूवी में भी इन्होंने विलेन का रोल किया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2014 में फिल्म आई नगीना। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में चिंटू पांडे और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2014 में फिल्म आई Raja ji I love you. दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में यश कुमार मिश्रा और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2014 में फिल्म आई दिल लागल दुपट्टा वाली से। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में यश कुमार मिश्रा और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सेमी हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2014 में फिल्म आई एक लैला तीन छैला। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में राकेश मिश्रा कल्लू और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2014 में फिल्म आई दीवानगी हद से। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में राकेश मिश्रा कल्लू और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2014 में फिल्म आई बिहारी रिक्शावाला। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में अंजना सिंह और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2014 में फिल्म आई बिहारी बन गया हीरो। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में अफसर खान और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2014 में फिल्म आई दरिया दिल। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में यश कुमार और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2014 में फिल्म आई निरहुआ हिंदुस्तानी। दोस्तों इस मूवी में भी इन्होंने विलेन का रोल किया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2015 में फिल्म आई बलम रशिया। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में यश कुमार मिश्रा और विलेन के रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2014 में फिल्म आई खून भरी मांग। दोस्तों इस मूवी में भी इन्होंने विलेन का रोल किया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2014 में फिल्म आई दिल भईल दीवाना। दोस्तों इस मूवी में भी इन्होंने विलेन का रोल किया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2014 में फिल्म आई हमके दारू नहीं मेहरारू चाही। दोस्तों इस मूवी में भी इन्होंने एक विलेन का रोल किया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई।
दोस्तों फिर साल 2015 में फिल्म आई बीबी नंबर वन। दोस्तों इस मूवी में भी इन्होंने विलेन का रोल किया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2015 में फिल्म आई राजा बाबू। दोस्तों इस मूवी में भी इन्होंने विलेन का रोल किया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2015 में फिल्म आई हुकूमत। दोस्तों इस मूवी में भी Sanjay Pandey ने विलेन का रोल किया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2015 में फिल्म आई तू मेरा हीरो। दोस्तों इस मूवी में भी इन्होंने एक विलेन का रोल किया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2015 में फिल्म आई विजयपथ एगो जंग। दोस्तों इस मूवी में भी इन्होंने एक विलेन का रोल किया था और ये मूवी भी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2015 में फिल्म आई साथिया। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में खेसारी लाल यादव, अक्षरा सिंह और विलेन का रोल में Sanjay Pandey नजर आए थे। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2015 में फिल्म आई यादव पान भंडार। दोस्तों इस मूवी में इन्होंने विलेन का रोल किया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2015 में फिल्म आई बंधन। दोस्तों इस मूवी में इन्होंने विलेन का रोल किया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2015 में फिल्म आई दुलारा। दोस्तों इस मूवी में भी इन्होंने एक विलेन का रोल किया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2015 में फिल्म आई माई के कर्ज। दोस्तों इस मूवी में भी इन्होंने एक विलेन का रोल किया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2016 में फिल्म आई द पावर ऑफ दहशत। दोस्तों इस मूवी में भी इन्होंने एक विलेन का रोल किया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2016 में फिल्म आई धड़केला तोहरे नामे करेजवा। दोस्तों इस मूवी में भी इन्होंने एक विलेन का रोल किया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2016 में फिल्म आई दबंग आशिक। दोस्तों इस मूवी में भी इन्होंने एक विलेन का रोल किया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2016 में फिल्म आई आशिक आवारा। दोस्तों इस मूवी में भी इन्होंने एक विलेन का रोल किया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2016 में फिल्म आई बम बम बोल रहा है काशी। दोस्तों इस मूवी में भी इन्होंने एक विलेन का रोल किया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2016 में फिल्म आई राम लखन। दोस्तों इस मूवी में भी इन्होंने एक विलेन का रोल किया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2016 में फिल्म आई मोकामा जीरो किलोमीटर। दोस्तों इस मूवी में भी इन्होंने एक विलेन का रोल किया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2016 में फिल्म आई हथियार। दोस्तों इस मूवी में भी इन्होंने एक विलेन का रोल किया था और ये मूवी बॉक्स पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई।
दोस्तों फिर साल 2016 में फिल्म आई वर्दी वाला। दोस्तों इस मूवी में भी इन्होंने एक विलेन का रोल किया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2016 में फिल्म आई दिल है कि मानता नहीं। दोस्तों इस मूवी में भी इन्होंने एक विलेन का रोल किया था। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2016 में फिल्म आई दीवाने। दोस्तों इस मूवी में भी इन्होंने एक विलेन का रोल किया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2016 में फिल्म आई दुल्हन चाही पाकिस्तान से। दोस्तों इस मूवी में भी इन्होंने एक विलेन का रोल किया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2016 में फिल्म आई दिलवाला। दोस्तों इस मूवी में भी विलेन का रोल किया था और सुपरहिट फिल्म साबित हुई।